हेलो फ्रेंड्स आज हम आप लोगों को बायलोजी से जुड़े कुछ महत पूर्ण प्रश्ण और उनके उत्तरों को बताऊंगा जो विविन कामप्रेटिव एक्जाम्स में पूछे जाते हैं तो चलिए सुरू करते हैं पहला प्रश्ण है मधुमक्खी की रानी किस कारे के लिए बिसिष्टी कृत होती है ओप्शन है छत्ते में प्रसासन के लिए छत्ता बनाने के लिए अंडा रोपन के लिए भोजन जुटाने के लिए आंसर होगा अंडा रोपन के लिए क्योंकि रानी मक्खी छत्ते की सर्फ रेष्ट मक्खी होती है रानी मक्खी लगभग पांच वर्ष तक जीवित रहती है और अंडे देने के अत्रिक्त कोई अन्यकार्य नहीं करती है अगला प्रश्ण है इर्मे से कौन सा कीट सामाजिक है ओप्सन है घरेलू मक्खी, खटमल, दीमक, मक्छर आंसर होगा C, दीमक, दीमक के अलावा मधमक्खी और ततया भी सामाजिक कीट होते है अगला प्रश्ण है लाख होती है ओप्सन है एक पौधे की जड़, एक पक्छी का घोसला, एक कीट द्वारा स्रावित पदार्थ अखरी है एक मचली की सलके आंसर होगा C, एक कीट द्वारा स्रावित पदार्थ लाख कीट भारत और वर्मा के जंगलों में पीपल, साल, बरगद, अंजीर, आदि ब्रच्छों पर पाया जाता है जो प्रतिकूल रितुओं तथा सत्रों से बचने और अंडे देने के लिए लगभग 2 सेंटीमेटर मोटी पपड़ी की रूप में लाख द्वारा रच्छात्मक घोसले की रूप में होता है लाख का स्रावण मादा कीट करती है लगभग 2 करोड किलोग्राम लाख का निर्यात हमारा देश प्रतिवर्स करता है अगला प्रश्ण है जू किसकी बाह पर जीवी है आप्सन है मचली, मानो, सर्प, वेल आंसर होगा B, मानो इसके अलावा खटमल, पिस्सू, आदि कीट भी बाह पर जीवी होते हैं अगला प्रश्ण है रेसम कीट पालन को कहते हैं आप्सन है सेरी कल्चर, पिसी कल्चर, एपी कल्चर, हार्टी कल्चर आंसर होगा A, सेरी कल्चर इसी प्रकार ये तीन जो आप्सन और बचेवी हैं इनके बारे में आपको बता देता हूं PC culture मतस्य पालन, EP culture मधुमक्खी पालन, हार्टी कल्चर बागवानी के लिए नाम दिया गया है इसी प्रकार फूलों की खेती को फ्लोरी कल्चर, केचुआ पालन को वर्मी कल्चर भी कहते हैं अगला प्रश्ण है मधुमक्खी मधु का भंडारण किस में करती है? आप्सन है आमासय में, लारगरंथियों में, छत्ते के कोश्ठकों में, क्रॉप में आंसर होगा छत्ते के कोश्ठकों में मधुमक्खीयों के छत्ते में कोश्ठकों की रचनात्मक बेवस्था अच्छे अच्छे भवन निर्माता भी समझ नहीं पाते हैं मधुमक्खी खाद भंडारन के रूप में बहुत सा मधु या हनी इनही कोश्ठकों में संचित रखती है अगला प्रश्ण है अफ्रीकी निद्रा रोग होता है आप्शन है ट्रिपैनोसोमा गेंबियंस एंट अमीबा जीजिवैलिस प्लाजमोडियम वाइवैक्स और अंतिम है आप्शन ट्रिपैनोसोमा लेविसाई आंसर होगा A, Trepanosoma Gambians Trepanosoma Gambians केंद्रीय तंत्री का तंत्र पर आक्रमण करते हैं और Cerebral Spinal Draw में घुश जाते हैं इसी कारण रोगी को निद्रा रोग उत्पन्न होता है अगला प्रेश्ण है कौन सा कीट रोगों के यांत्रिक वाहन में सर्वोपरी है Option है, खटमल, जू, घरेलू मक्खी, चूहा फली, आदी आंसर होगा, C, घरेलू मक्खी घरेलू मक्खी का जन्त वेग्यानिक नाम मुस्का डोमेस्टिका होता है इसके द्वारा फैलाय जाने वाले प्रमुख रोग, हैजा जिसको कॉलरा कहते हैं आतिसार जिसको डायरिया के नाम से जानते हैं, कोड, टाइफाइड, तपेदिक या टुबर क्लोसिज, आदी रोग, घरेलू मक्खी के द्वारा फैलते हैं अगला प्रश्ण है, कौन सी जोड़ी सही है A. एपीकल्चर मधुमक्खी B. सेरीकल्चर मचली C. पिसी कल्चर मधुमक्खी D. एपीकल्चर रेसमकीट आंसर होगा A. एपीकल्चर मधुमक्खी अगला प्रश्ण है, कौन सा रोग खटमल द्वारा फैलाया जाता है A. आप्शन है, टाइफाइड ज्वर, ट्रेंच ज्वर, पीत ज्वर, टाइफास रिलैप्सिंग ज्वर A. आंसर होगा टाइफास रिलैप्सिंग ज्वर खटमल के द्वारा कोड रोग भी फैलता है या कोड भी हो जाता है अगला प्रश्ण है, फूलों के परागण के द्रिष्ट कोण से कौन सा कीट महत्वपूर नहीं है आप्शन है, तितली, भावरा, ज्वर, ज्वर, मधमक्खी आंसर होगा, ज्वर, आपको बता दूं कि परागण किसी न किसी माध्यम या कर्मक के द्वारा ही होता है उन्ही कर्मकों में कीट भी एक है, कीटों द्वारा परागित होने वाले कुछ पुस्प जैसे सरसों, गुलाब, बोगन बिलिया, आक, आदी है अगला प्रश्ण है, स्रमिक मधमक्खी के कौन से देह खंडों में मोम ग्रंथियां पाई जाती है आप्सन है, वच्छ खंडों में, सारे उदर खंडों में, दूसरे से पांचवे उदर खंडों में, अंतिम उदर खंडों में आंसर होगा C, दूसरे से पाँचवे उदर खंडों में, अर्थात मधुमक्खी के दूसरे से पाँचवे उदर खंड में मोम ग्रंथियां पाई जाती हैं अगला है, मधुमक्खी का इन में से कौन सा कारे सबसे अधिक महत्वपोड होता है आप्सन है, मोम का उत्पादन, पौधों का परागण, प्रोपोलिस का उत्पादन, प्रदूसन को रूपना आंसर होगा B, पौधों का परागण अगला प्रश्न है, मधु होता है आप्सन है, अमलिये, छारिये, मध्यम, ताजा अमलिये एवं पुराना छारिये आन्सर होगा A. मधु अमली होता है अगला प्रश्ण है मनस की खोपडी कितनी हड्डियों से सम्मलित होकर बनी होती है उत्तर 29 अर्थाद खोपडी में कुल 29 हड्डियां होती है इन में चेहरे वा कान की तीन छोटी अस्थियां भी सम्मलित है अगला एक युवा मानों के सरीर में कितना रख्ट होता है उत्तर लगभग 5-6 लीटर मानों के सरीर के भार के अनुसार उसके सरीर में रख्ट पाया जाता है अगला मानों के सरीर के सबसे महत पून ग्रंथी कौन सी होती है उत्तर पिटी उटरी ग्रंथी अगला प्रश्न है पीलिया रोग का सरीर के किस भाग पर सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है उत्तर जिगर पर अगला प्रश्न है वयस्क बेक्ति की नाड़ी एक मिनट में कितनी बार धड़कती है उत्तर लगभग 72 बार अगला प्रश्न है मानों सरीर का सामाने तापमान कितना होता है उत्तर 37 डिगरी सेंटिग्रेट अगला सोया भीन में सबसे अधिक कौन सा पदार्थ होता है उत्तर प्रोटीन अगला प्रश्न है एक सामाने बिक्ति के सरीर में कितना रगत होता है उत्तर सरीर के वजन का लगभग 7 प्रतिसत अगला पेश मेकर सरीर में क्या कारे करता है उत्तर दिल की धढ़कन को चालू रखता है अगला प्रश्न है सूरी के प्रकास द्वारा कौन सा बिटामिन हमें प्राप्त होता है उत्तर सूरी के प्रकास से हमें बिटामिन डी प्राप्त होता है अगला प्रश्न है सरीर को बढ़ाने में कौन सा तत्तो मुख्य रूप से कारे करता है उत्तर प्रोटीन अगला प्रश्ण है वयस्क बेक्ति काहिर्दे एक मिनट में कितनी बार धाड़कता है उत्तर लगभग 70 से 75 बार धाड़कता है अगला प्रश्ण है मनुस्य के सरीर में कितना पानी होता है उत्तर लगभग 65 प्रिस्चतानी होता है हिपेटाइटिस का सरीर के किस अंग पर प्रभाव पड़ता है उत्तर यक्रित पर हिपेटाइटिस का प्रभाव पड़ता है अगला मानों सरीर के रक्त में लाल और सफेद को सिकाएं किस तरल पडार्थ में तैरती रहती है उत्तर प्लाजमा में अगला प्रश्ण है मनुस्य का हिर्दय 24 घंटों में कितनी बार धड़ता है उत्तर एक लाख छेजार पांसो साथ बार लगभग में है ये चाय में कौन सा अमल होता है उत्तर टैनिक अमल अगला चाय में हानिकारक पदार्थ क्या होता है उत्तर कैफीन कैफीन मस्तिश्क को प्रभावित करता है इसकी खोज फेडरिक रंज ने की थी अगला क्रितिम रूप से फालों को पकाने के लिए कौन सी गैस काम मिल ले जाती है उत्तर एसिटिलीन या एथिलीन अगला गैसिये सीतल पे बोतलों में कौन सी गैस भरी जाती है उत्तर कारबन डाय ओकसाइड अथवा सी ओटू अगला भोजन का कौन सा खानिज प्रोटीन के साथ मिल कर हीमोगलोबिन बनाता है उत्तर लोहा अगला प्रश्ण है नारंगी तथा नीम्बू में कौन सा बिटामिन प्रचुर मात्रा में होता है उत्तर बिटामिन सी अगला एक मानो शरीर की आवस्यक सारीदिक संपूरता के लिए सही अस्थी विकास हेतू कौन कौन से दो खानिज अनिवार होते है उत्तर कैल्सियम औ और फास भोरस यानि ये दो तत्तो जो हैं ये दो खनिज तत्तो आपकी हड्डियों के लिए अस्थियों के विकास के लिए अत्यंत आवस्यक होते हैं अगला भोजन के अलावा एक मनुस्यको और क्या आवस्यक वस्तों की आवस्यकता होती है उत्तर पानी और हवा की उत्तर उर्जा आपूर्थि के लिए, अर्थात वसा का कार उर्जा आपूर्थि करना है, अगला बिटामिन A का प्रमुख कार क्या है, उत्तर बिटामिन A का प्रमुख कार आखों के लिए होता है, इसके साथ साथ कान और नाक के सुचार रोप से कार करने के लिए, तथा पाचन किरिया में सहायक अर्थात भूख और पाचन किरिया में विटामिन B सहायक होती है और साथी साथ इस नायू संस्थान को भी सक्ति प्रदान करती है अगला विटामिन C का मुख्य कारे क्या है उत्तर हड्डियों के निर्मार में सहायक होती है अर्थात नई हड्डियों के विकास में सहायक होती है अगला विटामिन D का मुख्यकार क्या है उत्तर मजबूत दात तथा हड्डियों के निर्माण में सहायक है विटामिन D जो सूर्य के प्रकास से सबसे अधिक मात्रा में प्राप्त होती है अगला विटामिन E का मुख्यकार क्या है विटामिन E का ब्रिद्धी करना अर्थात जनन सक्ति में ब्रिद्धी करना है अगला विटामिन के का मुख्य कारे क्या है उत्तर खून जमने में सहायता करना अर्थात रुधिर का थक्का जमाने में सहायता करना रुधिर का थक्का बनाना चलिए अब रोगों से जुड़े कुछ प्रेश् कम हो जाते हैं लाल रुधिर कडिकाएं कम हो जाती है तो कौन सा रोग हो जाता है उत्तर एनेमिया रोग हो जाता है अगला पागल कुत्ते के काटने से होने वाले रोग का नाम बताईए उत्तर हाइड्रोफोबिया पागल कुत्ते के काटने से हाइड्रोफोबिया नमक को पानी से डर लगने लगता है अगला इनफलीज मच्छर द्वारा कौन सा रोग फैलता है उत्तर मलेरिया रोग अर्थात मलेरिया रोग इनफलीज मच्छर के काटने से होता है अगला आपचन को चिकिस्सा समंधी भासा में किस नाम से जाना जाता है उत्तर डिस्पेसिया या मंदागनी, अगला एक्सरे मसीन पर कार करने वाले कर्मचारी अक्सर किस रोग से पीडित होते हैं, उत्तर कैंसर रोग से, अगला सेमेंट के कार खाने में काम करने वाले मजदूर किस रोग से पीडित होते हैं, उत्तर स्वासनली संबंधी रोग से अथवा ब्रैंकायट किस नामक रोग हो जाता है अगला भोजन में बिटामिन B की कमी से होने वाले रोग का नाम बताईए उत्तर बेरी-बेरी रोग अगला रक्त के ठक्के से रुधिर वाहिनी में रुकावट आने को किस पारिभासिक सब्द से पुकारते हैं उत्तर थ्रॉम्बोसिस अगला वाय प्रदूशन से मनुस में स्वास संस्थान सम्मंधी कौन सा रोग हो जाता है उत्तर दमा जिसमें सास फूलने लगती है अगला पानी में फ्लोराइड की अधिक्ता से कौन सा रोग हो जाता है उत्तर फ्लोरोसिस नामक रोग हो जाता है यदि पानी में फ्लोराइड की अध रेची में डायबर्टीज भी कहते हैं यह इंसुलिन की कमी से होता है अगला ब्लड कैंसर को आम तोर पर किस नाम से जाना जाता है उत्तर लिवकेमिया नामक रोक के नाम से जानते हैं ब्लड कैंसर को चलिए अब सरीर और उसके कार्यों से जुड़े कुछ प्रश्ण तथा उनके उत्तरों को बता देता हूं जिसमें से पहला है एक मानो सरीर में कुल कितनी पसलियां होती है उत्तर बारह जोड़ी अर्था 24 पसलियां होती है अगला प्रश्ण मानो सरीर की सबसे बड़ी ग्रंथी का नाम बताईए उत्तर जिगर या यक्रित अगला मानो सरीर के कि इस भाग की मान स्पेशी सबसे अधिक मजबूत होती है। उत्तर जबणों की मान स्पेशियां अधिक मजबूत होती है। अगला प्रश्ण है सामान तयाह एक आवसत मानों सरीर का ताप मान कितना होता है। उत्तर 37 डिगरी सेलसियस अथवा 98.4 डिगरी फारेन हाइट। अगला सामान मनुस 24 घंटे में कितनी बार स्वसन करता है। उत्तर 22,000 बार स्वसन करता है। अगला एक सामान मनुस के हिर्दे से प्रती मिनट कितना रग्त फेका जाता है या पंप होता है। लगभक 5-6 लिटर अगला मनुस में उच तनाव को किस नाम से जाना जाता है। उत्तर उच रग्त चाप या हाई बलड ट्रेसर, अगला नियमित रग्त दान करने वाले को किस्षरक्ट सम्मूह का होना चाहिए। उत्तर ओ रग्त दान कर सकता है। अगला लाल रक्त कणों का सबसे मुख्य घटक क्या है? उत्तर हीमोग्लोबिन जो ऑक्सीजन का परिवान करता है. अगला पाइरोफोबिया कौन सा रोग है? उत्तर पाइरोफोबिया में आग से भै होता है अर्थाग से भै लगता है डर लगता है. अगला एक सामान मनस्य के सिर के बालों की वृध्धी की दर क्या होती है? उत्तर लगभग दो सप्ताह में एक सेंटीमीटर एक सामान मनस्य के बालों में वृध्धी होती है. अगला नसवार किस पदार्थ से बनाया जाता है? उत्तर तंबाकू से बनाया जाता है. चलिए कुछ अन्य प्रश्ण और उनके उत्तर बता देता हूं, जिसमें से पहला है, फोटो कॉपी करने वाली मसीन द्वारा कौन सा हानिकारक प्रदूसक वायु मंडल में भेजा जाता है, उत्तर ओजोन गैस, अगला अध्रिस पर्यावरण ये प्रदूसन का नाम बताईए, उत् रिखते तो नहीं हैं, लेकिन पर्यावरण को प्रदूसित करते हैं, अगला पर्यावरण में DDT का प्रभाव कितने वर्सों तक रह सकता है, उत्तर 20 से 25 वर्सों तक DDT का प्रभाव रह सकता है, अगला प्रश्ण है, पेट्रोल चालित कार से उस सरजित सर्वाधिक जहरील गैस कौन सी है, उत्तर कार्बन मोनो आकसाइड, अगला है, उस इंधन का नाम बताईए, जिसके दहन से अधिक हाइड्रोकार्बन उत्पन होते हैं, उत्तर कोईला और पेट्रोल, अगला प्रश्ण है, प्रदूसकों को मानीटर करने वाले पौधों को किस नाम से पुकार आते हैं, उत्तर बायो मानीटर्स, अगला पर्यावर्ण में DDT की उपस्थिती बताने वाला जैविक सूचक क्या है, उत्तर पक्छी, अगला कौन से पौधे, प्रिकिर्ति में प्रदूसन के जैविक सूचक का काम करते हैं, उत्तर मांस वा लाइकेंस के पौधे, जैविक सूचक का काम करते हैं अगला प्रश्ण है भारत में प्रसिद चिपको आंदोलन कहां प्रयारंब हुआ उत्तर उत्तर प्रदेश के उत्तराकासी वा गोपेश्वर अर्थात गढ़वाल छेतर में अगला प्रश्ण है बिस सुबेश सरप्थम कहां पर एटम बम डालने की उत्तर हिरोश्विमा जापान अगला भोपाल गैस दुरघटना में जिस गैस के रिशाव से हजारों लोगों की जाने गई उसका नाम बताईए उत्तर मिथाइल आइसोसाइनेट अगला प्रश्ण है खाद पदार्थों के सन्रक्षण में प्रियोग किया जाता है ओप्शन है नाइट्रिक अमल हाइडरोकलोरिक अमल सोडियम बेंजोएट बेंजोएक अमल आंसर सी सोडियम बेंजोएट अगला प्रश्ण है बिटामिन ए है एसकार्बिक अमल टोकोफे जल में घुले होते हैं, आप्शन है, बेरियम सलफेट, मैगनेसियम वा कैलसियम के बाइकार्बोनेट, मैगनेसियम सलफेट, सोडियम क्लोराइट, आंसर सही है, बी, मैगनेसियम वा कैलसियम के बाइकार्बोनेट, अगला प्रश्ण है, समुद्री जल से नमक निम्निविद से तैयार किया जाता है option A ओर्ध पातन द्वारा, वास्पी करण द्वारा क्रिष्टिली करण द्वारा आस्वन द्वारा answer सही होगा B, वास्पी करण द्वारा अगला प्रश्ण है वे पौधे जिसमें कभी पुस्प्रिया बीज नहीं बनते हैं option है आर्किट्स, जिम्नोस्पर्म, फर्ण, एंजियोस्पर्म answer है सही C, फर्ण अगला प्रश्ण है नेशनल बोटनिकल रिसर्च इंस्टिट्यूट इस्थित है चिन्नई में, कलकत्ता में, दिल्ली में, लखनव में answer सही है B, कलकत्ता में अगला प्रश्ण है निम्न में से कौन सरोबर या जील में, तेजी से व्रिध्धी करते है A, सिघाडा B, हाइडोला C, जलकुम्भी D, नागपनी answer सही है C, जलकुम्भी अगला प्रश्ण है वनों को काटने का परणाम होता है वर्सा एवं नमी में ब्रिध्धी मिट्टी का च्छारण एवं आन्यंत्रितबाड उस्ष्णता में कमी उपित्व में से कोई नहीं answer सही है B, मिट्टी का च्छारण एवं आन्यंत्रितबाड अगला प्रश्ण है मरुस्थल में उगने वाले पौधे कहलाते है मोजोफाइट्स, हाइड्रोफाइट्स, जीरोफाइट्स, हैलोफाइट्स answer सही होगा C, जीरोफाइट्स अगला प्रश्ण है हमारा राष्ट्य व्रच्छ है पीपल, बर्गद, आम, पाकड answer सही होगा B, बर्गद, हमारा राष्ट्य व्रच्छ है अगला प्रश्ण है जीवास्म नेशनल पार्क अविस्थित है केरल में, करनाटक में, मध्य परदेश में, 36 गड़ में answer सही होगा C, मध्य परदेश के मंडला में जीवास्म नेशनल पार्क अविस्थित है अगला प्रश्न है निम्न में कौन युनिस्को धरोहर स्थान है अप्सन है केवला देव राष्टिय उद्यान चिलका जील राष्टिय उद्यान केरल का पस्च जल अप्सन सही योगा ए केवला देव राष्टिय उद्यान निम्न म इसे किसे व्यच्छ मानों कहा जाता है, बाबा आम्टे, चंटी प्रसाद भट, रिचार्ड सेंट बार्ब वेकर, सुन्दर लाल बहुगुडा, आंसर सही होगा C, रिचार्ड सेंट बार्ब वेकर को, अगला प्रश्ण है, सेंटीग्रेट एवं फारेंड हाइट स्केल में समान तापमान होता है, मैनस चालिश डिगरी सेंटीग्रेट, मैनस बत्तिस, मैनस दो सुती हत्तर, मैनस सो डिगरी सेंटीग्रेट, आंसर सही होगा A, मैनस चालिश डिगरी सेंटीग्रेट, अगला प्रश्ण है, किस पक्छी का आँख उसके मस्तिस्क से बड़ी होती है आफसन है तोता, जील उल्लू, आस्ट्रिच आंसर सही होगा D, आस्ट्रिच की आँख उसके मस्तिस्क से बड़ी होती है, अगला प्रश्न है उच्च दाब पर सोडा निर्माड हे तू जल में कौन सी गैस विले की जाती है? आफसन है CO2, O2, N2, H2 आंसर सही होगा A, CO2 अगला प्रश्ण है एक स्वस्त मनस्य को प्रत दिन कितनी उर्जा की आवसकता होती है? आफसन है 3600 कैलोरी, 2900 कैलोरी, 2400 कैलोरी, 1000 कैलोरी आंसर सही होगा B, 2900 कैलोरी अगला प्रश्ण है, कैल्सियम का सबसे अच्छा स्रोत होता है? दूद, मांस, मक्खन, अंडा आंसर सही होगा A, दूद, कैल्सियम का सबसे अच्छा स्रोत होता है? अगला प्रश्ण है, कौन सा विटामिन गर्म करने पर नश्ट हो जाता है? औफ्षन है, बिटामिन A, बिटामिन B6, बिटामिन C, बिटामिन B1, आंसर सही होगा C, बिटामिन C को गर्म करने पर नेश्ट हो जाती है, अगला प्रशन है, इस्तंधारियों की लार में कौन सा एंजाइम होता है, रेनिन, रोटियेच, टाइलिन, एमाईलेज, आंसर सही हो बिटामिन बी एवं सी, बिटामिन बी एवं डी, बिटामिन एवं डी, आंसर सही होगा बी, बिटामिन बी एवं सी, जल में घुलनसेल बिटामिन है, बाकी से इस बिटामिन वसा में घुलनसेल बिटामिन होते हैं, अगला प्रश्न है, भोजन में लौह तत्तु की कमी से कौ कौन सा रोग हो जाता है एनेमिया मधुमेह मस्तिस्क ज्वर वर्णांधता आप्शन सही होगा ए एनेमिया रोग भोजर में लवतत्त्त की कमी से होता है अगला प्रेशन है खाद पदार्थों को सुरच्छित रखने के लिए किसका प्रियोग किया जाता है सोडियम अगला प्रेशन है मनुस्त के सरीर में सबसे अधिक कौन सा तत्तु पाया जाता है नाइट्रोजन कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन अगला प्रेशन है अगला प्रेशन है यदि सभी पौधे नष्ट हो जाएं तो जन्त भी मर जाएंगे थंडी हवा के अभाव से भोजन के अभाव से लकडी के अभाव से आक्सीजन के अभाव से अंसर सहयोगा D आक्सीजन के अभाव से अगला प्रेशन है प्रोटीन सबसे अधिक होता है अरहर में, मतर में, सोया बीन में, गीहू में अंसर सहयोगा C सोया बीन में सबसे अधिक प्रोटीन होता है अगला प्रश्ण है केंद्रिय राष्टिय वनस्पत संग्रहाले इस्थित है देहरादून में, सिवपूर में, चन्नाई में, इलाहाबाद में आंसर सहयोगा B, सिवपूर में, अर्था कलकत्ता के सिवपूर में केंद्रिय राष्टिय वनस्पत संगरहाले इस्थित है, अगला प्रश्ण है, भोजन का उर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग में होता है, केंद्रक, क्लोरोप्लास्ट, राइबोसोम, में क्योंकि माइटोकांडिय उर्जा उत्पादन का केंद्र होती है, अगला प्रश्ण है, प्रोटीन संसलेशन कहां पर होता है, गालजीकाय, राइबोसोम, माइटोकांडिय सेंट्रोसोम, आंसर होगा B, राइबोसोम, अर्थात, प्रोटीन संसलेशन का कार राइबोसोम करते हैं अगला प्रश्ण है बिश स्वास्त संगठन डबलु एच ओ का मुख्याले कहां है निवियार्ग पेरिस जेनेवा लंदन आंसर सही योगा सी जेनेवा में अगला प्रश्ण है व्रिच्छ की आयू ग्यात करने की सबसे अच्छी विधी है साखाओं की संख्या ग्या आंसर सही योगा बी वार्शिक वलयों की संख्या ग्यात करना अगला प्रश्ण है प्रकास संसलेशन में उर्जा परिवर्तन का क्रम है बिद्धुत प्रकास रासायनिक प्रकास रासायनिक प्रकास यांत्रिक यांत्रिक प्रकास आंसर सही योगा बी प्रकास का रासायनिक कुर्जा में परिवर्तन, अगला प्रश्ण है, क्लोरोफिल निर्माड के लिए आवस्यक है, कापर और जिंक, कैल्सियम और लोहा, जिंक और बोरान, लोहा और मैगनेसियम, आंसर जही होगा, डी, लोहा और मैगनेसियम, अगला प्रश्ण है, एक मनुस्य को भोजन में केव दूद, अंडे, तथा रोटी दिया जाता है वह समानताइर रोगी होगा रिकत रोग का, बेरी बेरी रोग का, इसकरवी रोग का, रताउंधी का आंसर सही होगा C इसकरवी रोग का भारत का राच्टी प्राट उध्यान कहां इस्थित है? उत्तर नई डिल्ली में दोस्तों, प्राणी उद्यान या जिलोजिकल पार्थ में जीवित प्राणियों वा अनिपस Zusों को उनके प्राकर्तिक आवास के संकक्ष परिष्थितियों में रखा जाता है अगला प्रश्ण है भारत में प्राकर्तिक इतिहास का राष्टी संग्रहाले कहां इस्थित है? उत्तर दिल्ली आपको बता दूँ जीवों में बिभिता, जीवों की जातियों की सही पहचान तथा बिद्यारतियों को बिभिन जन्तों से रूबरू कराने के लिए बिद्याल बड़े-बड़े सहरों में बड़े-बड़े म्योजियम होते हैं जिसमें अन्य जीव जातियों को जीवों को उनकी सरीरों को उनकी अन्गों को सुरच्छित रखा जाता है उन्हें राष्ट्री इस्तर पर इसलिए उन्हें राष्ट्री संग्रहाले कहा जाता है अगला प उत्तर नागपुर महाराष्ट्र में अगला प्रिश्ण है भारत में फोलों की घाटी कहां है उत्तर उत्तर भारत में गढ़वाल छेत्र में अगला प्रिश्ण है भारत में वानिकी सोत संस्थान कहां इस्थित है उत्तर देहरादून जो उत्तरांचल में है अगला प्रश्ण है भारत का केंद्री चावल अनुसंधान संस्थान कहां इस्थित है उत्तर कटक उडिशा में अगला प्रश्ण भारती वन प्रबंध संस्थान कहां इस्थित है उत्तर भारत के भोपाल में अगला प्रेशन है भारत सरकार द्वारा प्रमारित एवं समर्थित पर्यावरण सिच्छा केंद्र कहां इस्थित है उत्तर अहम्दाबाद तथा मद्रास में पर्यावरण सिच्छा केंद्र इस्थित है अगला प्रश्ण है भारत में सर्प उद्यान कहां इस्थ थे उत्तर मद्रास में अगला नल बना पच्छी बिहार कहां इस्थ थे उत्तर चिलका जेल उडिशा में अगला प्रश्ण भारत में सर्प प्रथम आडविक उर्जा केंद्र कहां इस्थापित हुआ उत्तर बंबई सन 1979 में इस्थापित हुआ था अगला प्रश्ण है भारत का सबसे बड़ा तेल सोधक कारखाना कहां लगाया गया है उत्तर उत्तर प्रदेश के मथुरा में अगला प्रश्ण है कौन सा देश जीलों का देश के नाम से जाना जाता है उत्तर फिनलैंड अगला कौन सा देश चारा गाहों का स्वर्ग कहलाता है उत्तर निवजिलैंड अगला प्रश्ण किस देश में रोबोट का उप्योग बहुतायत से होता है उत्तर जापान में अग चीन अगला बिस्टु का सरवाधिक तेल निर्यातक देश कौन सा है उत्तर साउधी अरब अगला किस देश में लकडबग्गा खाया जाता है उत्तर मिस्र अगला बोनसाई पेड़ों का जन्म किस देश में हुआ है उत्तर जापान में अगला प्रश्ण है संयुक्त राष्ट पर्यावरण कारिक्रम का मुख्याले कहां इस्थित है उत्तर नैरोबी केन्या में अगला यूनेस्को का मुख्याले कहां इस्थित है उत्तर पेरिज फ्रांस में अगला है बिश्व में पर्यावनी द्रिष्ट से किस स्थान को मृत्यु की घाटी कहा जाता है उत्तर क्यूबा टोवा ब्राजील में स्थित है अगला प्रश्ण है भारत सरकार द्वारा केंद्र में पर्यावन विभाग की स्थापना कप की गई उत्तर अगला भारत सरकार द्वारा केंद्र में केंद्री प्रदूशन नेंत्रन मंडल की स्थापना कप की गई उत्तर 1972 में अगला प्रिथिवी दिवस की पहली वर्सगाठ कप मनाई गई उत्तर 22 अप्रैल सन 1990 को अगला भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कारेक्रम कब आरंभ हुआ उत्तर 1 अप्रैल 1988 में अगला प्रिशन है बायोस्फेयर रेजर्व योजना भारत में कब से प्रारंभ हुई उत्तर 1 सितंबर 1986 से अगला प्रिशन है भारत में राष्टी पोसाहार नेती सरकार द्वारा कब से विकार की गई उत्तर 1993 में और आखरी प्रिशन है संयुक्त राष्ट पर्यावर्ण कारेक्रम कब से प्रारंभ हुआ उत्तर 15 दिसंबर 1972 में चलिए अब पर्यावर्ण सरन अच्छण से संबंधित कुछ मुख्य विक्तियों के नाम बता देता हूं जिसमें से पहला है बिस्व प्रसिध भारती पक्छी विज्ञानी का नाम बताईए जिसे भारत का पक्छी मानों भी कहा जाता है उत्तर डाक्टर सलीम अली इनको भारत का पक्छी मानों भी कहा जाता है अगला मनुस जीवास्म इंधन को जलाकर पिर्थिवी के जलवायू को बदल सकते हैं। विस्त में यह चेतावनी किस ने दी थी। उत्तर जी एस कलेंडर ने दी थी। अगला किस प्रधान मंदृत काल में भारत में बाग परियोजना इसकीम सुरू की गई थी। उत्तर श्रीमती इंदिरा गांधी के काल में बाग परियोजना इसकीम सुरू की गई। अगला पित्वी सुरच्छा कोस बनाने का प्रस्ताव किस ने दिया था। उत्तर पूर्व प्रधान मंत्री स्वर्गे राजीव गांधी ने। अगला भारत की इतिहास में उस सासक का नाम बताईए जिसने सरप्रथम वन जीव संदच्छन को आवस्यक महातो दिया था। उत्तर समराट असोक ने। अगला भारत में व्रच्छों का आदमी किसे कहा जाता है। उत्तर सुन्दलाल बहुगोडा को ब्रच्छों का आदमी कहा जाता है। अगला खतरनाक हथियार आटम बंप का आविस्कार किस ने किया था। उत्तर आटम बंप का आविस्कार आटो हान ने किया था। झालक झालक किस कर दो ऑच्चों व्रच्छों का आपकों जो व्र्च। झाल